कोरोना संकट के बीच देश प्राकृतिक विपदाओं का भी सामना कर रहा है। अब गुजरात पर कोरोना के साथ चक्रवाती तूफान का खतरा मंडराने लगा है। मौसम जानकारों का कहना है कि गुजरात के समुद्री तट पर हिका नाम का चक्रवात तबाही मचा सकता है। इसको देखते हुए राज्य के समुद्र तटों पर अलर्ट जारी कर दिया गया है। मौसम विभाग के मुताबिक हिका चक्रवात 4 से 5 जून के बीच में गुजरात के द्वारका, ओखा और मोरबी से टकराता हुआ कच्छ की ओर जा सकता है। इस चक्रवात की वजह से कच्छ के कंडला और आसपास के इलाके में भी भारी नुकसान हो सकता है। पहले ये चक्रवात ओमान की ओर आगे बढ़ रहा था, लेकिन अब गुजरात की ओर आगे बढ़ रहा है। फिलहाल अरब सागर के डीप डिप्रेशन के चलते गुजरात के समुद्री किनारे पर एक नंबर का सिग्नल जारी किया गया है। साथ ही मछुआरों को समुद्र में न जाने के लिए कहा गया है। माना जा रहा है कि ये चक्रवात जिस वक्त जमीन से टकराएगा, हवा की रफ्तार 120 किलोमीटर रहेगी। इससे पहले सौराष्ट्र के समुद्री तट पर वायु चक्रवात का खतरा मंडराया था। हालांकि ये चक्रवात वेरावल के पास से गुजर गया और समुद्र में ही खत्म हो गया। हालांकि पास से गुजरने के बावजूद तेज हवा की वजह से समुद्र किनारे वाले शहर में भारी नुकसान हुआ था। गौरतलब है कि हाल ही में अम्फान तूफान ने पश्चिम बंगाल और ओडिशा में तबाही मचाई थी। इस तूफान के चलते पश्चिम बंगाल में 80 से ज्यादा लोगों की मौत हुई है। राज्य में हुई तबाही का दौरा करने खुद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी गए थे।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.